नैनी थाने की पुलिस ने बुधवार को 25,000 के इनामी हिस्ट्री शीट जावेद उर्फ गंजिया का मकान कुर्ग कर लिया जावेद पर रंगदारी और धमकी के मामले में नैनी थाने में कई मुकदमे दर्ज है और वो फरार चल रहा था जिस पर कोर्ट के आदेश से नैनी पुलिस ने आज उसके घर की कुर्की की कारवाई किया है बताया जाता है कि वो कई महीनों से फरार चल रहा है और नैनी थाने का हिस्ट्री शीट भी है जावेद की गिरफतारी पर 25,000 का इनाम भी है थाना नैनी पुलिस द्वारा शासंस तरसे चिनित माफिया व 25,000 रुपे के पुरसकार घोशित अभियुक्त मुहम्मद जावेद और पप्पु पुत्र हिफाजत अली और फतेह मुहम्मद निवासी गंजिया थाना नैनी प्रयागराच के विरूद्ध कुर्की की कारेव ही की गई जावेद और पप्पु गंजिया नैनी थाना चेदर के सुची बद माफिया चिनित हैं जिसके विरुद्ध 42 मुगत में पूरु से पंजगरित थे जिसमें लगातार वा फरार चल रहा था मानियन नियाले द्वारा आज कुर्की का अदेश प्राप्थ हुआ आज ही नैनी पुलिस द्वारा कुर्की की करवाई संपन की गई अभी तक इसके विरुद 42 मुगत में पंजिकरित है अब जो भी चल संपत्ती थी वो कुर्की गई अभी इस चीज को नहीं कैल्कुलेट किया जा सका है कि संपत्ती कितने की थेंक्यू कि समयला थेंक्यू झाल क्ष़ एख में को भी बबाइस्ट तक सकते ळाइस्ट कि गझा जाएस्ट लगने रह शेंगा कि यह सुनिल कांगा निकल गया हुआ है इसे कांग वह याद दुनी है तो नहीं लागा मुनादी नहीं करेंगे यह तो बात हो चुकते हैं कि अपर लागा धरुक कांगे मैं करते हैं ऍली कर वार में करते हैं कि फिरल का अफिक के वड़ी के बल्वारय बभु कैसे आप हमारे स्वाप्स की आप तक हिए ciao अं हिए है